जय गुरुदेव। भक्तजनों, ये बात एक विदेशी महिला की है जो अमेरिका से भारत आई थी आध्यात्मिक ज्ञान लेने के लिए, क्योंकि उसने भारत के बारे में बहुत सारी ऐसी बातें सुन रखी थी और वो भी ज्ञान की प्राप्ति करना चाहती थी। बदकिस्मती से वो कुछ ऐसे साधु संतों के संपर्क में आ गई जो उनको नशे की ओर खींचते हुए ले गए। वो महिला अपने साथ काफ़ी धन दौलत लेके आई थी और नशे की लत लगने की वजह से पूरी तरह से वो समाप्त हो चुकी थी। उसकी तबीयत खराब हो चुकी थी, उसके पैसे ख़त्म हो चुके थे और जैसे ही ये सब होता गया, लोगों ने भी उसका साथ छोड़ दिया। घूमते घामते एक दिन वो बाबा जी के संपर्क में आई। बाबा जी से मुलाकात की और बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। बाबा जी ने उससे कहा, नशा करती हो? उसने कहा हाँ बाबा, नशा करती हूँ। तो बाबा जी ने कहा, छोड़ दो इस नशे को। कहा, बाबा जी, छोड़ना चाहती हूँ, लेकिन बहुत बुरी तलब लग लगती है, नहीं छोड़ा जाता। बाबा जी ने कहा अच्छा तलब नहीं छोड़ी जा रही, रुको। और कहते हैं, बाबा जी ने नीचे से मिट्टी उठाई, बोला, खा इसको, खा, जल्दी खा। ऐसे ही बोला करते थे बाबा जी। उनके आग्रह करने पर उस महिला ने वो उस मिट्टी को खा लिया। फिर बाबा ने कहा, अब जब भी तुझे तलब लगे ना, इस मिट्टी को खा लेना। कहते हैं, उस महिला ने दो तीन बार ऐसा किया और कहीं ना कहीं उसके, पता नहीं उसके दिमाग में क्या हुआ या क्या उसका हृदय परिवर्तन हुआ, उसकी उस नशे से जो तलब थी वो हटती चली गई। उसने बाबा जी को बहुत धन्यवाद किया और उनसे आग्रह किया कि बाबा जी, अब मैं आजीवन आपके साथ ही रहना चाहती हूँ, आपकी भक्त बनकर आपकी सेवा करूँगी, आपके भक्तों की भी सेवा करूँगी। लेकिन बाबा जी बिल्कुल नहीं माने और बाबा जी ने उन्हें पैसे दिए और अमेरिका वापस भेज दिया। अमेरिका जाकर वो वापस पैसे कमाने लगी, खूब मेहनत करने लगी, लेकिन तुरंत तुरंत ही उनके साथ फिर से वही घटना हो गई और अब की बार उनके बेटे को नशे की आदत लग गई। इतनी बुरी आदत लग गई कि बेटे की ज़िंदगी पे बात आ गई। उन्होंने कुछ नहीं किया, सामान बांधा और सीधे वापस भारत आके बाबा जी की शरण में अपने बेटे को ले आई। बेटा बाबा जी की शरण में रहा, उनकी बातों को माना और धीरे धीरे इतना सुधर गया कि उसने नशा क्या होता है वो भी भूल जाना सही समझा। वापस अमेरिका गया और अपने शादी करी, अपना परिवार बसाया और नशे से कोसों दूर चला गया। तो बाबा जी का यही कहना था भक्तजनों कि नशा करना है।